Hello everyone, welcome to Chandra IAS classes. This is Pooja and I am teaching you body respiratory system. Okay, तो मैं यही पढ़ा रही थी और uh, मैंने क्या पढ़ाया था कल कि क्या होता है, मतलब ब्रीथिंग क्या होता है और इंटरनल रेस्पिरेशन और एक्सटर्नल रेस्पिरेशन मैंने दोनों क्लियर किया था। तो आज मैं थोड़ा सा फिगर से फिगर मतलब जो होता है ना फिगर से चीज़ें समझ में आएगी कहाँ क्या हो रहा है, ठीक है, और इस तरह सिस्टमेटिक वे में क्लियर करूँगी, ठीक है। तो हाँ, यही था, क्या था topic, breathing and pulmonary ventilation. आप सुनते होंगे वेंटिलेशन पे रखते हैं। वेंटिलेशन में क्या होता है कि मतलब क्या होता है पल्मोनरी वेंटिलेशन की मतलब क्या होता है, ऑक्सीजन का वो जो पढ़ा क्या पहना पहनाया जाता है, ऑक्सीजन सिलेंडर क्यों देते हैं, उसमें क्या होता है, उसमें ब्रीथिंग होता है बाहर। ब्रीथिंग और रिस्पिरेशन मैंने कल क्लियर किया था ना, उसी को मैं फिगरेटिव मेथड से आज समझाऊंगी, ठीक। ब्रीथिंग में क्या होता है, इनटेक ऑक्सीजन, कहाँ से मैं ले रही हूँ ऑक्सीजन, इनटेक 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 मतलब इनटेक मतलब लेना, ऑक्सीजन, O2 मतलब oxygen, from where, from where, ATM atmosphere, वातावरण से, ठीक है, फ्रॉम एटीएम मतलब वातावरण से, ठीक है, वातावरण से ऑक्सीजन लेना और निकाल, और क्या होता है CO2 क्या होता है रिलीज आउट, ठीक है, release out, release out from, from where आपके लंग, फ्रॉम वेयर लंग, क्या कहलाता है ब्रीथिंग, ठीक है। ये चीज मैंने कल बताया था। इसको मैं अब आपके आपके किससे बता रही हूँ, अब मैं बता रही हूँ आपके रिस्पिरेशन का क्या मेथड होता है, क्या होता है, पूरा एक फिगर से एक डायम मतलब एक एक सिस्टम बता रही हूँ, क्या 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 पाथ बता रही हूँ, समझ लो पाथ क्या कैसे पाथ होगा, ठीक है, क्लियर। पहले क्या करेंगे, इनटेक ऑफ ऑक्सीजन, हमने ऑक्सीजन लिया, क्या किया हमने ऑक्सीजन ले लिया, इनटेक किया ऑक्सीजन, कहाँ गया हमारे लंग्स मैंने ले लिया। सपोज ऐसे समझते रहो लंग, अभी पाथ में बताएंगे, पहले मैं वेंटिलेशन क्लियर कर, ब्रीथिंग कैसे हो रहा है ये क्लियर करूंगी, फिर मैं एक एक पाथ बताऊंगी, ठीक है। इनटेक ऑफ ऑक्सीजन मैंने ले लिया, कहाँ गया ये, ये हमारे पहुंच गया लंग में। अभी लंग का स्ट्रक्चर भी बताऊंगी, ठीक। लंग्स पे गया, अब हमारे लंग में अभी डिटेल स्ट्रक्चर बताऊंगी। ये एल्वियोलाई होता है, ये एल्वियोलाई, ठीक, कहाँ पे गया, यहाँ से एल्वियोलाई में, एल्वियोलाई, एल्वियोलाई में गया। फिर एल्वियोलाई से कहाँ जा रहा है, एल्वियोलाई से आपके, अब आपके जानते हैं एल्वियोलाई से आपके हार्ट में, आपके हार्ट में क्या होता है, आपके पल्मोनरी कैपिलरी, एल्वियोलर कैपिलरी होती है, वहां पे जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे सपोज दैट इस एल्वियोलर में यहाँ पे आपका हार्ट होता है, मैं अब इस हार्ट को यहाँ बना देती हूँ, ठीक है, मैं हार्ट का स्ट्रक्चर बना देती हूँ। मुझे इसके पहले एक तो सिस्टमेटिक वे में पढ़ाना था, पहले वो पढ़ाना था, लेकिन कोई नहीं, तभी मैं समझ। आपके हार्ट कैसे चार चैम्बर होते हैं, right auricle, right bend, left auricle.
Right ventricle and left ventricle. ठीक, क्या होता है, ये जो आपका यहाँ से, ठीक है, आपका जो पल्मोनरी एरोटा होता है, जो ऑक्स जिसमें आपका सी ओ टू जनरेटेड ब्लड होता है, वो कहाँ से आता है, आपके एल्वियोलाई में आ जाता है। कहाँ से, ये चीज़ मैं क्लियर कर रही हूँ कि देखिए एल्वियोलाई में ऑक्सीजन आया, ठीक, अब पहले यहाँ का समझते हैं, फिर ये ऑक्सीजन एल्वियोलाई आपका यहाँ मैंने बना दिया, ये ऑक्सीजन कहाँ जा रहा है, आपके पल्मोनरी वेन से, किसमें होता है, पल्मोनरी वेन में। पल्मोनरी वेन में क्या होता है कि आपका ऑक्सीजन लेवल ज़्यादा होता है, ठीक है, तो यहाँ से जा रहा है, थोड़ा सा अलग कलर से बनाते हैं, ठीक है, क्लियर होगा आप। ओके, मैं ये कह रही हूँ कि जो आपका ऑक्सीजन लेवल किस में ज़्यादा होता है, अभी जब यहाँ पे ब्लड आया तो यहाँ पे सी ओ टू लेवल ज़्यादा होगा। सी ओ टू लेवल ज़्यादा क्यों होगा, क्योंकि जब ये आपकी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ठीक है, यहाँ पे अभी सी ओ टू जनरेटेड और यहाँ पे जो आपका ऑक्सीजन है एल्वियोलाई में ऑक्सीजन ज़्यादा है, उसी एल्वियोलाई का ही ये पार्ट है, ठीक है। फिर क्या होगा, यहाँ से क्या होता है, इस पर गेन होता है, ऑक्सीजन लेता है और रिलीज करता है सी ओ टू। कौन, एल्वियोलर कैपिलरी। यहाँ पे भी सी ओ टू है तो ये क्या करेगा, ये एल्वियोलर कैपिलरी है, ये एल्वियोलर कैपिलरी, कैपिलरी जब सारी क्रिया हो जाती है तो यहाँ पे क्या करता है, पल्मो क्या करता है, गेन करता है ऑक्सीजन और रिलीज करता है सी ओ टू। गेन क्या कर रहा है, गेन, अभी बता रहे, अभी समझ में आ गया तो पूरा फिगर बना देंगे। गेन ऑक्सीजन मतलब ऑक्सीजन ले लेता है, सी ओ टू उसको रिलीज कर देता है। क्या हो रहा है, रिलीज सी ओ टू, ठीक, क्या कर रहा है, रिलीज कर रहा है सी ओ टू, एक्सचेंज हो रहा है गैसों पे। अब ये आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा है सी ओ टू आया कहाँ से, ठीक। अब मैं यहाँ पे आपका एक टिश्यू लेवल का स्ट्रक्चर बना रही हूँ, सपोज ब्लैक कलर से यहाँ मैं टिश्यू बना रही हूँ, ठीक। इस टिश्यू में मैंने कल बताया था कि क्या हो रहा है, इस सीक्वेंस याद करिएगा। इस टिश्यू में क्या हो रहा है कि आपका श्वसन हो रहा है, रिस्पिरेशन हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है यहाँ पे भी गैसें, ठीक है। तो यहाँ टिश्यू लेवल पे जो वो होता है कौन सा, सिस्टमेटिक कैपिलरी। आपका जो ये राइट आर्किल है, ये, ये क्या कहते हैं, लेफ्ट आर्क तो क्या कहते हैं, लेफ्ट वेंट्रिकल, यहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ से एक्सचेंज हो रहा है, यहाँ से, ठीक है। तो ये जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड ये क्या कर रहा है, इसको ऑक्सीजन दे रहा है, यहाँ पे ऑक्सीजन दे रहा है, ये ऑक्सीजन गेन कर रहा है, ऑक्सीजन प्राप्त कर रहा है। तो जब ऑक्सीजन ये जो आ रहा है आपके एल्वियोलाई से, ये जो प्राप्त कर रहा है, तो ये क्या कर रहा है, यहाँ से क्या कर रहा है, इसके अंदर पहले से ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज, और ये ऑक्सीजन लेके रिएक्शन करता है, एनर्जी प्राप्त करता है, ठीक, और CO2 निकालता है। अब ये CO2 ज़्यादा हो जाता है, वही CO2 यहाँ जा रहा है, ठीक, अब ये CO2 यहाँ पे जा रहा है, ये सारे हार्ट के अंदर, ये सारे हार्ट के अंदर, हार्ट में अब ये चीज़ और क्लियर कर देते हैं कि हार्ट में ये सारी चीज़ें हार्ट में हो रहा है। ये जो है आपका ये CO2 वाला है, ये कहाँ से आ रहा है CO2? देखिए ये जो ये वाला है, ये जो ऑक्सीजन गेन कर रहा है, ये आपके लेफ्ट आर्किल से, लेफ्ट आर्किल से यहाँ से आ रहा है ऑक्सीजन गेन करके, ठीक है। ये लेफ्ट आर्किल से आ रहा है, एरोटा, क्या नाम है इसका, एरोटा, सिस्टमिक एरोटा, एरोटा, ठीक, ये सिस्टमिक एरोटा है जो कि ऑक्सीजन वाला ब्लड लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे जब ये चेंज हो जाएगा तो जानते हैं, ऐसे सपोज that ये आपका हार्ट है, आपके हार्ट में अब ये वाला जाएगा, ये पूरा ब्लड जाएगा राइट आर्किल में, कहाँ जा रहा है, ये राइट आर्किल में जाते हैं, ठीक है। अब ये राइट आर्किल, अब ये ऐसे आपका लंग होता है, ऐसे आपका लंग्स होता है, ठीक। अब ये यहीं पे एल्वियोलाई होते हैं। अब यहाँ से राइट आर्किल से ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ पे फिर चेंज हो जाता है, फिर यहाँ पे ऑक्सीजन हो जाता है, फिर ये ऑक्सीजन वाला ब्लड इसमें आ जाता है, ठीक है। और ये ऑक्सीजन वाला ब्लड फिर यहाँ से फिर पूरी बॉडी में जाता है। थोड़ा सा क्लियर फिगर बना देते हैं, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है। इसके लिए इसे मैंने बताया पहले मुझे सिस्टमेटिक वे में पढ़ाना था, ये थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। चलिए फिर से देखिए, मैं ये कह रही हूँ ये हार्ट है, ठीक, ये आपका हार्ट है और इसके चार चैम्बर है, क्लियर बनाती हूँ। ये हो गया right auricle, left auricle, right ventricle and left ventricle, ठीक। मैंने कहा, और ये जानते हैं ये आपका लंग का पोजीशन है, अलग तरह से बनाते हैं एकदम जैसे क्लियर है, जिसे कभी आपको रटने की जरूरत ना पड़े, समझ में आ जाए। ये आपके लंग्स में ऐसे हार्ट रहता है, सपोज that बीच में हार्ट है और ये लंग्स की एल्वियोलाई है, इसी में ऑक्सीजन भरा हुआ है और यहीं से ऐसे करके बाहर निकल जाएगा, ठीक। ये चीज़ क्लियर कर लो, इसी में ऑक्सीजन मैं रेड कलर से भर देती हूँ, इसे समझ में आए फिगर। ऑक्सीजन फिल हो गया, हाँ ये है, ठीक। इसमें सपोज that ये ऑक्सीजन रखा हुआ है, ठीक, जब ऑक्सीजन रखा हुआ है, अब मैं ये जानते कौन सा स्ट्रक्चर बनाई हूँ, ये एल्वियोलाई, ये वाला स्ट्रक्चर मैं यहाँ उठा के बनाई हूँ, क्लियर, ये वाला स्ट्रक्चर मैं यहाँ उठा के बनाई हूँ। तो यहाँ पे ऐसे गैस भरा हुआ है, मतलब ऑक्सीजन भरा हुआ है, एक्सचेंज होगा हायर कॉन्सेंट्रेशन किस लिए, डिफ्यूजन प्रोसेस द्वारा। डिफ्यूजन प्रोसेस मतलब कि जब इसमें ऑक्सीजन का ज़्यादा है और इसमें ऑक्सीजन कम है तो हमेशा ज़्यादा से कम की तरफ आता है। अब यहाँ पे आपका चेंजिंग हो रहा है, ठीक, ये चेंज हो रहा है, ऐसे चेंज होता है। इसको मैं ब्लैक, सॉरी, इसको मैं ब्लैक कलर से बना रही हूँ। देखिए यहाँ पे ऐसे चेंज होगा, यहाँ पे अशुद्ध वाला ब्लड आपके राइट वेंट्रिकल से निकलता है, ठीक है, किससे, पल्मोनरी वेन से, ठीक है, यहाँ पल्मोनरी वेन से जाता है और ये अशुद्ध ब्लड क्या होता है?
Pulmonary artery, sorry pulmonary artery से ये शुद्ध ब्लड जाता है। केवल ये भी एग्जाम में क्वेश्चन है, लेकिन ये ब्लड वाले चैप्टर में पढ़ाऊंगी, ठीक है। यहाँ से क्या कर रहा है, अब ये जानते हैं ये शुद्ध वाला ब्लड ऑक्सीजन आ गया, यहाँ से यही ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट आर्किल में पहुंच गया था, और यही ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीजन वाला ब्लड है क्योंकि यहाँ का सी ओ टू वाला ब्लड गया, सी ओ टू वाला ब्लड गया और यहाँ पे सी ओ टू इसको दे दिया, देखिए सी ओ टू इसको दे दिया और ये सी ओ टू बाहर निकल गया और इससे क्या कर रहा है, ऑक्सीजन ले रहा है, ये ऑक्सीजन इस साइड आ गया, ठीक। यहाँ से वही ऑक्सीजन यहाँ पे आ जाता है और फिर इस ऑक्सीजन से मैंने ये वाला जो नली जोड़ा है सिस्टमेटिक एरोटा, यहाँ से यही ऑक्सीजन पूरी बॉडी में जा रहा है, सॉरी इरेज हो गया, क्या हो रहा है मेरे साथ, ये left auricle and right, left auricle, हाँ लेफ्ट वेंट्रिकल, देखिए यहाँ से आया वही ऑक्सीजन और ये यहाँ पे आ गया और यहीं से ये जो नली मैंने जोड़ा है ये देखिए ऐसे एक्सचेंज होके पूरी बॉडी में अब जा रहा है। अब ये ऑक्सीजन वाला ब्लड पूरी बॉडी में दौड़ रहा है, ठीक, दौड़ रहा है, पहुंच गया आपके टिश्यू के पास, आपके कोशिका के पास, और कोशिका कोई ऑक्सीजन कह रहा है ले लो, कोशिका ऑक्सीजन ले लिया, ठीक। देखिए कोशिका ऑक्सीजन ले लिया, मतलब ये अब यहाँ पे, हाँ ये भी कैपिलरी के रूप में टूटेगा। जानते हैं जब आपके यही आर्टरी वेन जहां एक्सचेंज करना होता है, जहां पे ब्लड एक्सचेंज करना होता है, रुक जाइए यहाँ पे लिख देती हूँ साइड में, जहां पर ब्लड एक्सचेंज करना होता है वहां यही ब्लड का जो गुच्छा होता है छोटी छोटी कैपिलरी में टूट जाता है। ब्लड एक्सचेंज करना होता है, एक्सचेंज, अभी एक जगह और समझाएंगे, लेकिन ये पहले पूरा मैं एक पाथ समझा रही हूँ जिसे समझ में आए। जैसे मैंने आपको इसके पहले वाला चैप्टर डाइजेशन समझाया, वैसे ये पाथ आपके दिमाग में हो जाएगा तो फिर इजी हो जाएगा समझने के लिए, इसलिए बार बार मैं फोकस कर रही हूँ। जहाँ पर ब्लड एक्सचेंज करना होता है वहाँ पे क्या होता है, ये जो ब्लड के मैंने कहा हार्ट से आपके डायरेक्ट ऐसे आते हैं और यहाँ पे कैपिलरी लेवल में टूट जाते हैं। किसमें? कैपिलरी लेवल में। कैपिलरी मतलब छोटे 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 पार्ट में टूट जाते हैं। और ये क्या करता है, यहीं पे आपका सेल होता है, सेल कह दो, ये group of cell, tissue, tissue होता है, और ये क्या करता है, इससे ऑक्सीजन, फिर वही डिफ्यूजन प्रोसेस, भाई इसके पास ऑक्सीजन ज्यादा है कैपिलरी के पास, ब्लड का ही जो छोटा छोटा पार्ट कैपिलरी कहलाता है, मतलब ब्लड वेसल्स, आर्टरी और वेन का ही, ब्लड वेसल्स का ही जब छोटे पार्ट में टूटता है तो उसी को कैपिलरी कहते हैं। अब ये कैपिलरी क्या कर रहा है, तुरंत इसको ऑक्सीजन ज्यादा है भाई, higher concentration to lower concentration, diffusion एक प्रोसेस है जिसमें कोई भी चीज हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन, मतलब ज्यादा मात्रा से कम मात्रा की तरफ। अब भाई सोचो आप डायरेक्ट ये चेंज करके आ रहा है, ऑक्सीजन ले रहा है एल्वियोलाई से, जो आपके लंग्स में एल्वियोलाई था वहां से ऑक्सीजन जब ले लिया तो जब यहाँ आ रहा है तो इसको ऑक्सीजन दे रहा है ना, ऑक्सीजन ज्यादा है इसको, तो ये क्या करेगा, इसको ऑक्सीजन दे देगा। और ये सी ओ टू इसके पास भाई सी ओ टू टूटा है क्योंकि ये ग्लूकोज से और ऑक्सीजन रिएक्शन करके सी ओ टू तोड़ा है, अब ये सी ओ टू इसमें पहुंच गया, सी ओ टू पहुंच। अब मैंने क्या बताया था कि यही सी ओ टू, ध्यान दीजिए, यही सी ओ टू वाला ब्लड जाके आपके राइट आर्किल से जुड़ जाएगा, और ये राइट आर्किल यानी सुपीरियर वेना कावा मतलब वेन से। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे अल्वियोलाई में फिर फिर यही काम होगा, फिर ये यहाँ से यहाँ नीचे जाएगा, फिर उसको ऑक्सीजन ले लेगा यहाँ से और ये ऑक्सीजन यहाँ पहुंचाएगा, वही प्रोसेस फिर, और सी ओ टू तुरंत एल्वियोलाई से बाहर निकल जाएगा। फिर ये प्रोसेस ऐसे होगा, यहाँ से पूरी बॉडी में जाएगा, फिर यहाँ पे आपके सेल ले लेंगे, फिर ये सेल क्या करेंगे, ग्लूकोज और जो ग्लूकोज और जो आपका ऑक्सीजन पा गए, ऑक्सीजन करके फिर वही रिएक्शन सी ओ टू निकलेगा और एनर्जी, एनर्जी ऐसे ही मिलता है इनको, फिर ये सी ओ टू बाहर निकलेगा, फिर ऐसे जाएगा, तो फिर यही काम करेगा, ये एल्वियोलाई से चेंज होगा, और ऐसे ही प्रोसेस चलता है। रिस्पिरेशन यही एक प्रोसेस है जो कि आप कम शब्दों में समझ सकते हैं, बस अपने के दिमाग में मैप होना चाहिए। अब उसके बाद मैं आज लंग का भी स्ट्रक्चर क्लियर करूंगी, ठीक है। क्या करूंगी, लंग। तो मैं थोड़ा सा पीछे जाती हूँ, इसके लिए मैंने यहाँ पे मैं आई, अब तो समझ में आएगा, अब तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो मैंने क्या बताया कि अब यहाँ पे चेंज हो गया, ऑक्सीजन गेन किया, ग्लूकोज टूट गया, और यहाँ से फिर आपके ये जाएगा ऐसे हार्ट में जुड़ेगा, और हार्ट में क्या करेगा, ये जा गया आपके हार्ट में जुड़ा। अब यहाँ पे कौन सा वाला ब्लड है, यहाँ पे इसके अंदर कौन सा है, सी ओ टू ज़्यादा है देन दी ऑक्सीजन। अभी तक क्या था, ज़्यादा ऑक्सीजन था सी ओ टू से ज़्यादा, क्लियर, एकदम क्लियर कट दिख रहा है। फिर यहाँ पे सी ओ टू ज़्यादा है ना ऑक्सीजन से, ये इस तरह से जाके यहाँ पे ये आया था आर्टरी और ये गया बन के वेन, क्लियर। आर्टरी आया था और जब आर्टरी आपस में जब जहाँ पे ब्लड एक्सचेंज होता है, जानते हैं ऐसे होता है कलर, मैं कलर फिगर बना के दिखाती हूँ कलर में, इस पेज पे देखिए, यहीं पे देखिए ऐसे होगा। ये जब आर्टरी लेके आया था, ये ये देखिए इस कलर से आया था, और यहाँ पे क्या करता है जब एक्सचेंज हो जाता है, देखिए इस कलर में ऐसे ब्लू कलर में ये आपके, और यहाँ पे आपका हार्ट होता है, सपोज दैट आपका हार्ट है, और ऐसे जाके ये ब्लू कलर वाला मतलब बेन ऐसे समझाने के लिए मैं कर रही हूँ, ठीक है, ऐसे बेन बन के यहाँ पे जाता है और यहाँ पे आता है, और यही कैपिलरी में टूटता है, कैपिलरी में, और यहीं पे क्या होता है, एक्सचेंज होता है। यहाँ पे, यहाँ पे टिश्यू होता है, नीचे इसके टिश्यू होता है, कैपिलरी के आसपास टिश्यू ही तो होगा, और इसी टिश्यू से चेंज होगा। इसी टिश्यू में क्या होता है, सी ओ टू होता है। भाई सी ओ टू ले लो, जैसे सी ओ टू ले, जैसे ही सी ओ टू लेता है ये तुरंत ब्लू कलर का हो जाता है, इसलिए आपको जो बेन्स होते हैं ब्लू दिखते हैं। और ये क्या करता है, ये यहाँ पे ऑक्सीजन की मात्रा देखो भाई, ऑक्सीजन ज्यादा था तब तक ये रेड था, फिर ब्लू कैपिलरी आगे टूट के आपके जाके हार्ट में मिलता है, हार्ट से एल्वियोलाई, आपके लंग्स में एल्वियोलाई हो जो छोटे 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 सैक होते हैं, एयर सैक बोल सकते हैं उसको, वहां पे एक्सचेंजिंग होता है। तो क्लियर कट यही था, ठीक है, ये चीज मैं क्लियर करने की कर रही हूँ। तो ये क्या है, एल्वियोलर कैपिलरी है, एल्वियोलाई की कैपिलरी, वहां पे जहां क्या कर रहा है ये, gain oxygen and release C O two, यहाँ पे हो रहा है। तो ये प्रोसेस क्या कहलाती है, पल्मोनरी रिस्पिरेशन, या कल मैंने ये वर्डों में बोला था इस एक्सटर्नल रिस्पिरेशन, यहाँ पे जो चेंजिंग हो रहा है यही प्रोसेस कहलाती है पल्मोनरी रिस्पिरेशन। पल्मोनरी रिस्पिरेशन नहीं कह सकते, डायरेक्ट कह दो जो लिखा था आपने एक्सटर्नल रिस्पिरेशन, डाउट ना हो, एक्सटर्नल, इसको इरेज कर देते फालतू चीजें।
एक्सटर्नल रिस्पायरेशन, ठीक, इसी को कहते हैं एक्सटर्नल रिस्पायरेशन। इसमें क्या होता है, एल्वियोलाई और पल्मोनरी कैपिलरी के बीच में, पल्मोनरी कैपिलरी कौन आपका, इसका ये, ये आगे यहाँ पे भी तो टूटता है, जहां भी एक्सचेंज होना होता है, यहाँ पे भी एक्सचेंज होना है तो यहाँ भी पल्मोनरी कैपिलरी में ही टूटेगा, आपका जो ये वेसल्स है कैपिलरी में ही टूटेगा, ठीक है। मतलब ऐसा है ना, कॉन्सेप्चुअल है, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो फिर कभी नहीं दिक्कत होगी, ओके। तो ऐसे ये प्रोसेस चलता रहता है, क्लियर। और यहाँ पे क्या हो रहा है, अब देखिए ये एक्सटर्नल रिस्पिरेशन होगा, इंटरनल रिस्पिरेशन कहाँ हुआ, इंटरनल रिस्पिरेशन यहाँ, जब ये इंटरनल रिस्पिरेशन यहाँ पे डाल दो, इंटरनल रिस्पिरेशन इसको कहेंगे, जब यहाँ पे चेंज हो रहा है, ये जो टूट रहा है ये हो गया इंटरनल रिस्पिरेशन, मतलब जब ये ब्लड में मिलने, ब्लड तक आ जाता है, मतलब जब टिश्यू लेवल तक आ जाता है तो ये कहला-, कहलाता है इंटरनल रिस्पायरेशन। और यहाँ पे ये जानते हैं कैपिलरी है, थोड़ा सा टिश्यू अच्छा सा यहाँ बना लीजिए, यहाँ पे एक टिश्यू भी बना लीजिए कैपिलरी, ठीक। और यहाँ पे ये टिश्यू है, सपोज that ये टिश्यू, जब टिश्यू लेवल पे होगा चेंज, क्या है ये टिश्यू, और टिश्यू में क्या है आपके ऑक्सीजन, यहाँ पे, यहाँ पे सी ओ टू ज़्यादा है, ये ऐसे एरो मतलब कि सी ओ टू उसमें ज़्यादा है, और यहाँ पे क्या ज़्यादा है, यहाँ पे ऑक्सीजन ज़्यादा है, ऑक्सीजन ज़्यादा है सी ओ टू से। फिर क्या करेगा ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन यहाँ आएगा और सी ओ टू यहाँ जाएगा। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे सी ओ टू ज़्यादा हो गया भाई, जब चेंज कर लिया तो यहाँ पे सी ओ टू ज़्यादा हो गया, यहाँ पे ऑक्सीजन ज़्यादा हो गया सी ओ टू से, ठीक है। ये कंक्लूजन है और ये लंग लिखा है, ओके, ये लंग्स है, ओके। मैंने कई पेज में चीज़ समझा दिया, ओके। तो ये होता है दोनों में डिफरेंस। अब थोड़ा सा मैं इसमें इसके प्रोसेस में लिख लेती हूँ, ब्रीदिंग में क्या क्या प्रोसेस जो मैंने समझाया वही मैं लिख दे रही हूँ एक लाइन में, ठीक है, आपको टफ नहीं लगेगा। ब्रीदिंग क्या होता है, पहले क्या किया आपने इंटेक, क्योंकि मैं जानते हैं एग्जाम के बेसिस में रटाना से ज़्यादा समझाना चाहती हूँ कि समझने पे ज़्यादा कभी भूलता नहीं है, ठीक है। क्या किया आप लोगों ने, इंटेक ऑफ ऑक्सीजन, पहले ऑक्सीजन लिया, हिंदी में लिख लो ऑक्सीजन लिया, intake of oxygen, oxygen gain कर लिया, ओके, क्या हुआ, इनहेलेशन कर लिया। अब तो समझ में आना चाहिए इनहेलेशन और एक्सहेलेशन क्या होता है, यहीं पे बाहर ही इनहेलेशन एक्सहेलेशन होगा, ठीक है। उसके क्या करेंगे, रिस्पायरेटर या एक, एक, अ, क्या करते हैं, इस, अ, एक्सटर्नल रिस्पायरेशन, ठीक, एक्सटर्नल क्या होगा, अभी मैंने समझाया कि जब आप किस पे पल्मोनरी कैपिलरी, एल्वियोलाई और कैपिलरी के बीच में करेंगे, एल्वियोलाई था, एल्वियोलाई जो चेंज करते हैं लंग में भाई, केवल गैसेस एक्सचेंज कर लो, वो इसी को बोलते हैं एल्वियोलाई प्लस कैपिलरी के बीच।
के बीच क्या किया आपने, गैसें को एक्सचेंज किया, गैसेस को एक्सचेंज किया, इसी को बोलते हैं एक्सचेंज किया। किस लेवल पे, अल्वियोलाई लेवल पे। अब क्या हो गया, टिश्यू लेवल पे पहुंचेंगे तब वहां पे क्या होगा, बिटवीन टिश्यू और सिस्टमिक कैपिलरी। टफ हो जाएगा आप लोगों के लिए, चलिए कोई नहीं, बस में लिखना है टिश्यू लेवल पे या सेलुलर लेवल पे, टिश्यू और सेलुलर लेवल पे, ये किसी भी एग्जाम के लिए सफिशिएंट है, ठीक है। अगर आप टीजी, टीजीटीपी के लिए, टीजीटी साइंस के लिए, ओके, तो बेटर है। देखिए अब हाँ, टिश्यू लेवल पे कहाँ गया, हाँ टिश्यू और सेलुलर लेवल पे, ठीक है, उस पर भी ये क्या होता है कि इसमें एक्सचेंज होगा। तो ये क्या कहला, जब सेलुलर लेवल टिश्यू लेवल, तो इसी को तो सेलुलर रेस्पिरेशन कहते हैं। क्या कहलाया ये, मैं टिश्यू लिख रहा हूँ, सेल भी लिख दो, कहीं भी सेल बोलता है तो आपको कंफ्यूज नहीं। सेलुलर, इसी को क्या कहते हैं, सेलुलर रिस्पिरेशन, ठीक, ठीक है। अब एकदम से नॉर्मल टर्म है, कोई टफ नहीं है, ठीक है। और लास्ट में जब हम निकाल देते हैं, इसमें क्या कहता है, सेलुलर रेस्पिरेशन में पूछ सकता है, ग्लाइकोलिसिस आता है, क्रेब्स साइकिल होता है और electron transport system, glycolysis L Y S I S, ठीक है, glycolysis, Krebs cycle, Krebs cycle और E T S, electron transport system, electron transport transport system, ठीक, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, तीन चीजें हो गई, ओके। और लास्ट में क्या होगा, रिलीज ऑफ सी ओ टू, ये सारे सिस्टम हो गए। तो नेक्स्ट रिलीज ऑफ सी ओ टू, ये सारे आपके सिस्टम हो गए, ओके। अब हम लोग आते हैं, हाँ, अब हम सारे अब आ जाते हैं आपके लंग्स के क्या क्या होते हैं। पहले आपके नाक होते हैं, फिर नेसल चैम्बर होते हैं, फिर फेरिंग्स होते हैं, लैरिंग्स होते हैं, ट्रैकिया, जैसे मैंने उसमें बताया था डाइजेस्टिव सिस्टम में, ठीक है। अब ये एक चीज़ हमने प्रोसेस अपने दिमाग में रख लीजिए कि हाँ आखिर में सांस लेना क्या है और श्वसन क्या है, नो कंफ्यूजन। सांस लेना केवल एक्सचेंज करना है, ब्रीथिंग जो वेंटिलेशन पे जो वो क्या करते हैं उसको, जो वो लगाते हैं ऑक्सीजन, क्या बोलते हैं उसको, नाम नहीं याद रखता, ठीक, वो होता है। लेकिन जब अंदर एक्सचेंज होता है तो इंटरनल रेस्पिरेशन होता है, क्योंकि एग्जाम में ये टर्म्स हंड्रेड परसेंट पूछता है, इसीलिए कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। और कल एक चीज़, हाँ मैंने बताया था, जब मैंने कल एक वो बताया था, क्या कहता है उसको, कौन कौन सा जानवर एनिमल्स कैसे कैसे श्वसन लेते हैं, तो केचुए का लिख लीजिए, अर्थवार्म स्किन से भी लेता है, अर्थवार्म का स्किन से भी लिख लीजिएगा, ठीक है, केचुआ।
वैसे भी जो क्वेश्चन छूटेगा एमसीक्यू में जरूर कराऊंगी, ठीक है, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, आउट ऑफ मतलब जाएगा ही नहीं एग्जाम से। human respiratory system में मतलब जैसे मैंने डाइजेस्टिव सिस्टम बताया था कि सारे अंग के नाम, वैसे मैं इसमें बता रही, पहले बता देती हूँ फिर फिगर बना दूंगी, ठीक है। human respiratory मैंने पहले यही बताना था फिर उसको समझाना था, लेकिन वो टर्म है कि respiratory, ठीक है, सिस्टम मतलब अब structure की बारी आ गई, क्या क्या होता है इस सिस्टम में, ओके, क्या क्या होता है इस सिस्टम में, क्लियर। पहले हमारा respiratory ट्यूब होता है, फिर हमारा लंग्स होता है, फिर हमारा डायफ्राम होता है, तीन चीज में बना होता है। अब मैं बताऊंगी respiratory ट्यूब क्या होता है, आपका ये लंग्स और diaphragm. Respiratory tube, okay, then आपके लंग, देन फिर डायफ्राम, ठीक, तीन चीजें होती हैं, ठीक है, डायफ्राम, लंग्स। देखिए अब आपके नॉस्ट्रिल से, नॉस्ट्रिल मतलब जो छेद है, ठीक, यहाँ से स्टार्ट हुआ। तो पहला क्या होता है, मैं पहले एक एक सीक्वेंस में लिखूंगी, फिर लंग्स पे पहुंचूंगी, फिर मैं लंग्स का structure तब बताऊंगी। पहले मैं respiratory ट्यूब क्लियर करूंगी, ठीक है, पूरा कितना ट्यूब है जो एल्वियोलाई तक जाता है, ये सब उसके बाहर लंग्स होता है और उसके अंदर हार्ट होता है और नीचे डायफ्राम होता है, इतने structure होते हैं, ठीक है। तो पहले हमारा कहाँ से स्टार्ट होता है, नॉस्ट्रिल मतलब नाक के छिद्र, क्लियर, नॉस्ट्रिल, नॉस्ट्रिल, नॉस्ट्रिल का मतलब नाक, नोच का छिद्र लिख सकते हैं इन योर ओन लैंग्वेज, अपने समझ लीजिए। फिर आता है आपका चैम्बर, देखिए दो चैम्बर है, okay, nasal chamber, nasal chamber, okay. Chamber के बाद आपका आता है फेरिंग्स। मैंने जब आपको पढ़ाया था तभी मैंने बोला था फेरिंग्स क्या करता है, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में भी था, इसमें भी था। फेरिंग्स क्या करता है, केवल पास, दोनों को पास से उसका कोई वर्क नहीं होता। तो फिर आ जाता है फेरिंग्स। फेरिंग्स किसी भी एग्जाम लेवल का, ठीक है, थोड़ा सा है हाई, मतलब एग्जाम, कोई भी एग्जाम आप इससे निकाल सकते हैं, ठीक है। फिर उसका लैरिंग्स यहाँ पे आ जाता है, ये जो आपका गलत जो बोलने वाला होता है लैरिंग्स, जिससे आवाज़ निकलती है, ये भी आपके इसी सीक्वेंस में आता है, ठीक है, larynx, L A R Y N. Larynx के बाद आपका आता है trachea, you know that trachea, जो आपके आप फील करते होंगे, आप टच कीजिए तो आपको फील होता है आपके गले में। ये ट्रैकिया क्या करता है, क्या फील हो रहा है कि इस पे देखिए दवाई है तो सब छल्ले लगे होंगे सी शेप में, नाइन छल्ले होते हैं, मैं आगे डिटेल बताऊंगी, ठीक है। ट्रैकिया, ट्रैकिया, ट्रैकिया से फिर आपके जाते हैं, हाँ अब ये ट्रैकिया में ही, ये देखिए ट्रैकिया यहाँ तक पहुँचे, यहाँ पहुँचे। अब इसके, इसके बारे में बात करने जा रहे हैं, ठीक है। फिर आपके आते हैं ब्रैंकियाई एंड ब्रैंक्यूल्स, ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो यहाँ पे जो चल रहा है और लास्ट में जब अल्वियोलाई आता है उसकी बात हो रही है। फिर ब्रैंकियाई यहाँ से आपके लंग्स में आ गई ये ब्रैंकियाई, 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 ठीक, क्योंकि अभी हम लोग बता रहे हैं respiratory ट्यूब के बारे में डिटेल बता रहे हैं, ठीक है। ब्रैंकियाई, उसके बाद ब्रैंक्यूल्स, फिर ब्रैंक्यूल्स, ठीक, ब्रैंक्यूल्स के बाद आ जाता है आपका ब्रैंकियाई, ब्रैंक्यूल्स, फिर उसके आता है हाँ एल्वियोलर डक्ट। अब ये आ गया, यहाँ तक पहुंचे, आपके लंग्स के इस वाले स्ट्रक्चर में पहुंचे, ये छल्ला वाला हुआ और छल्ले के बाद ये आया और ये आ गया एल्वियोलाई, और ये जो एल्वियोलाई, ये इसका मैं जूम करके बना रही हूँ, एल्वियोलाई बनाया, एल्वियोलाई बना रही फिर से, ये देखिए जूम स्ट्रक्चर, एल्वियोलाई बनाया मैंने, ये एल्वियोलाई डक्ट और ये एल्वियोलाई, तो उसी के आगे चल रहा है। अभी तक ये ब्रांच है, ये जो ब्रांचेज निकल रहे थे इसके ब्रांचियोल्स इसी बोले हैं, ठीक है। अब हम लोग आते हैं एल्वियोलाई, एल्वियोलर डक्ट, फिर लास्ट में एल्वियोलाई, ये डक्ट, डक्ट मतलब नली, ठीक, एल्वियोलर, एल्वियोलर डक्ट, फिर लास्ट में आपका आता है एल्वियोलाई, ठीक, लास्ट में आपके आ जाते हैं एल्वियोलाई। तो जानते हैं मेन एक्सचेंज जोन यही है, यहीं पे एक्सचेंज होता है गैसेस का। ये सब तो केवल ऐसे पाथ है, ऐसे जा रहा है, नाक से जा रहा है ऑक्सीजन, यहाँ पे आपके नेसल चैम्बर में पड़ा, फेरिंग से, फिर लैनिंग से, फिर ट्रैकिया से होते हैं ब्रांचियाई, ब्रांचियल से होते हैं आपके एल्वियोलर डक्ट, और लास्ट में आपके एल्वियोलाई से क्या करता है, सी ओ टू भरा रहता है, सी ओ टू को ले लेता है और उसमें ऑक्सीजन डाल देता है, क्योंकि हायर कॉन्सेंट्रेशन तो उस समय भैया सांस लिए रहते हैं हम लोग सारे, मतलब उसको तोड़े रहते हैं जितना ऑक्सीजन हमारी बॉडी में रहता है, फिर वहाँ से ले लेता है सी ओ टू और उसको तुरंत ऑक्सीजन देता है, और वो ऑक्सीजन जाता है कहाँ पे, हमारे हार्ट से, हार्ट से होते हुए हमारे राइट आर्किल, राइट, फिर राइट वेंट्रिकल, फिर राइट वेंट्रिकल से आपके आ जाता है, फिर से चेंज होता है, फिर लेफ्ट आर्किल, लेफ्ट वेंट्रिकल, और लेफ्ट वेंट्रिकल से होते हुए पूरी बॉडी में जाता है, और वहाँ से होते हुए फिर अपने दिमाग में से एक बार दो बार देख ले फिगर, और आपके दिमाग में वो चीज़ चलने लगता है, आप अपने आप को फील कीजिए सब आपके अंदर हो रहा है, ठीक। तो एल्वियोलाई यहाँ पे क्या रहा, यहाँ पे एक्सचेंज ऑफ गैसेज। जानते हैं जब इसको पढ़ेंगे तो इंटरेस्टिंग लगेगा, क्योंकि ये टफ है नहीं, बस इसको अपने दिमाग में थोड़ा सा, हाँ टर्म बायो के टफ होते हैं, आई कैन से बायो के टर्म टफ होते हैं बस, तो दो एक बार पढ़ेंगे एक्सचेंज ऑफ गैसेस, यहाँ पे गैसेस का एक्सचेंज होता है। जो मैंने सीक्वेंस बताया वही मैंने पढ़ाया, ठीक है। और यहीं पे एक्सचेंज होता है, इसी एल्वियोलाई में ऑक्सीजन आ, क्या करता है, इसी में भरा होता है, ऑक्सीजन आता है भाई ब्लड में, तुरंत ब्लड में चेंज हो जाता है, हायर कॉन्सेंट्रेशन भाई ज़्यादा है, यही रूल होता है डिफ्यूजन प्रोसेस, मतलब जहाँ ज़्यादा हो ऑक्सीजन ले लेता है और सी ओ टू इसको लेता है और सी ओ टू तुरंत बाहर निकाल देता है, यही प्रोसेस होता है, ठीक है, ओके। ये ट्यूब मैंने बताया, ठीक है। अब आपके नॉस्ट्रिल में थोड़ा सा बता दें क्या क्या होता है। एक होता है जैसे आपको ऑल्फैक्टरी पार्ट होते हैं, मतलब आपको कैसे कोई स्मेल आती है, क्यों आती है कोई स्मेल। ऐसे हम लोग जैसे एक चीज़ फील करते हैं, आप लोग जैसे थोड़ा सा जो मेंटली डिस्टर्ब होते हैं उस सब उनको कुछ पता नहीं चलता, ऐसे कुछ पता नहीं चलता, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, ओके। तो मैं बता रही हूँ नॉस्ट्रिल के बारे में, ठीक, कि नॉस्ट्रिल में क्या क्या होते हैं ये चीज़ मैं क्लियर करती हूँ, फिर आगे लंग्स बताऊँगी, ठीक है। देखिए नॉस्ट्रिल, नॉस्ट्रिल, ठीक, नॉस्ट्रिल में क्या क्या होता है। देखिए एक होता है आपका वेस्टिबुलर पार्ट, जो यहाँ से जो म्यूकस निकलता है। म्यूकस क्या होता है, जैसे आपके अंदर नोज में लसलसा पदार्थ होता है, वो क्या करता है, जो फॉरेन पार्टिकल्स होता है उसको ट्रैक कर लेता है। ये आप बचपन से पढ़ते होंगे कि हमारे नाक से म्यूकस निकलता है, वो क्या करता है, वो क्या करता है, फॉरेन पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेता है। मतलब जो बाहरी चीज़ें आती है, जैसे आपके डस्ट पार्टिकल्स आते हैं, उनको अंदर नहीं जाने देता। कई चीज़ें होती हैं। फिर आपके जो respiratory पार्ट मैंने इतना बड़ा बताया आपको, वो क्या करता है, कूलिंग करता है। कभी आप गर्मी देखो, आप जानते हैं, आप गर्मी में भी रहो तब भी आपको दिक्कत है बहुत ज़्यादा, मतलब गर्म हवा के पास जाओ या बहुत ठंड हो तब भी जाओ। ये क्या करता है, हमारा जो respiratory पार्ट होता है ये एयर कंडीशनर का काम करता है। मतलब क्या करता है, हमारा जो खूब हाईली वेस्कुलराइज्ड होता है, मतलब वेस्कुलर मतलब समझते हैं ये नस, अरे क्या आर्टरी वेन ब्लड होता है, ये क्या करता है, ये मेंटेन करता है। ज़्यादा ठंडा ले लो तब भी उसको बराबर कर देता है, और बहुत ज़्यादा गर्म हवा भी जाता है तब भी मतलब बराबर करता है। अगर हमारे अंदर बहुत ठंडा हवा जाए तो जम जाएगा भाई, मेरे ऑर्गन अंदर जम जाएंगे। आप क्यों नहीं सोचते क्यों ऐसे मेंटेन रहता है, तो इसका रीजन ये है, ठीक। तो हम इसके थोड़े सब तीनों पार्ट में नेसल चैम्बर जो हमारे नाक के चैम्बर में है, मैं कोई सीक्वेंस वाइज मतलब मैं केवल एग्जाम वाला पढ़ा रही हूँ जो एग्जाम में पूछा जाता है, बस उसी वे में चाहे जैसे समझा देना, ठीक है। तो वेस्टिबुलर पार्ट, ठीक, इसमें क्या होता है, म्यूकस रिलीज करता है। वेस्टिबुलर पार्ट क्या म्यूकस करता है, म्यूकस रिलीज करता है, रिलीज म्यूकस। म्यूकस क्या करता है, आपके फॉरेन पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेता है, या लिख लो फॉरेन पार्टिकल्स मतलब गंदगी समझ लो, जो भी आता है उसको ट्रैप अंदर नहीं जाने देता, ठीक है।
अपनी लैंग्वेज में आप लोग समझने के लिए लिख सकते हो कुछ भी, मतलब गंदगी को, धूल को, डस्ट को, हाँ हिंदी में लिख सकते हो धूल, गंदगी और आ, विदेशी को अंदर नहीं जाने देते, ठीक है, पार्टिकल्स को अंदर नहीं जाने देता है, डस्ट वस्ट को, ठीक है, वो ट्रैप कर लेना मतलब अंदर जाने से रोकना, हिंदी में लिखते थे, अंदर जाने से रोकता है। इसको अपने लैंग्वेज में लिख लो, धूल, ये डस्ट, इन सब चीज़ों को अंदर जाने से रोकता है, क्लियर। दूसरा आपका respiratory पार्ट मैंने बताया, जो मैंने अभी इतना बड़ा पार्ट बताया है नेसल चैम्बर में क्या क्या जाता है, ये क्या करता है respiratory पार्ट, ये क्या कर रहा है respiratory पार्ट, ये क्या कर रहा है आपका, ये हाईली वेस्कुलर है। वेस्कुलर मतलब ये वेस्कुलर, ये जो आपके आर्टरी वेन होते हैं ना, वहाँ ज़्यादा होते हैं, और ज़्यादा होते हैं तो हमेशा सर्कुलेशन बना रहता है, और सर्कुलेशन बना होता है तो गर्मी निकलती है, और जब ज़रूरत होता है तो वो अपना मतलब एयर कंडीशनर का काम होता है, मेंटेन कर देता है, ठीक है, हाईली वेस्कुलराइज होता है, ओके। फिर क्या करता है एयर कंडीशनर, कह सकते हो एयर कंडीशनर का ही काम कर रहा है, ठीक है, कुछ भी कह सकते हो अपने ओन लैंग्वेज में आप लिख भी सकते हैं, जो भी सब समझ में आए, क्योंकि हम लोग भी टीचर जो भी बोलते थे वो अपने हिसाब से लिखते थे, ठीक है, तो उस हिसाब से लिखो जो आपको समझ में आए, ठीक। और ये क्या करता है आगे इंटरनल लेयर में जाता है, फेरिंग्स, लैरिंग्स, ठीक, लैरिंग्स में आपके कार्टिलेजिनस बॉक्स होते हैं, ये एग्जाम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको भी लिख लीजिए। फिर इंटरनल लेयर में क्या पहुँचा था आपके इंटरनल लेयर में, मतलब नोज के यहाँ पे वेस्टिबुलर से आगे नीचे, ठीक, इंटरनल इंटरनल लेयर। फिर वहाँ पे क्या होता है लेयर, वहाँ पे क्या हो रहा है आपका फेरिंग्स, लैरिंग्स, फेरिंग्स, लैरिंग्स आगे। इन योर ओन लैंग्वेज कुछ भी लिख सकते हो, समझना आपको, वो मुझे अलेवन ट्वेल्थ टेंथ का पेपर नहीं देना है, ठीक है, कंपटीशन देना, तो हमें बस समझना होता है, इसलिए यहाँ पे लैंग्वेज प्रॉब्लम हाँ मानते हैं कि थोड़ा टफ है, लेकिन होना नहीं चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे बस अपने ओन लैंग्वेज में समझना है मुझे कुछ भी जानते। अब एक चीज़ एग्जाम में आया हुआ एग्जाम में question very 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 important, ये लिख लेना, लैरिंग्स में कितने कार्टिलेजिनस, कितने कार्टिलेजिनस बॉक्स होते हैं लैरिंग्स में, लैरिंग्स जिससे आवाज़ निकल रही है उसकी बात हो रही है, कार्टिलेजिनस बॉक्स कितने होते हैं इसमें, नाइन, ठीक, नाइन कार्टिलेज होते हैं, ठीक है, कार्टिलेज बॉक्स ये क्या है, आवाज़ निकालने वाली, ठीक है, इसमें कितने, नाइन कार्टिलेज। मैंने बताया था बोन और कार्टिलेज में क्या डिफरेंस होता है, आप जाके टिश्यू वाला चैप्टर देखिए, समझ में आ गया। कार्टिलेज बताया था ना, आपका बोन मजबूत होता है, कार्टिलेज वहाँ होता है जहाँ पे, चैप्टर वहाँ पे जाके देखिएगा समझ में आएगा, ठीक है, टाइम वेस्ट होगा। फिर हम आते हैं आपके ऑल्फैक्टरी पार्ट। ऑल्फैक्टरी का मतलब ही समझ रहे होंगे, जो हमें स्मेल देता है, ठीक। ऑल्फैक्टरी पार्ट में हमारे नोज से क्या होता है, स्मेल ही ना, क्यों? क्योंकि इसमें स्लेड्रियन मेम्ब्रेन होता है और वही स्लेड्रियन मेम्ब्रेन हमें स्मेल की इफेक्ट करता है, ठीक है। स्मेल, ठीक, स्मेल पार्ट, यहाँ पे हमें स्मेल, सर हमें स्मेल आती है, ठीक है, क्लियर, ये हो गया। अब हम यहाँ पे बताएंगे आपको, ये जो मैंने बताया ब्रांच, उस ब्रांच को मैं डिफाइन करूँगी, ठीक है, मतलब लंग्स में दिखाऊंगी कहाँ क्या क्या है इसका structure. मैंने, मैंने पहले लिख दिया, अब मैं structure बना रही हूँ, ठीक है। देखिए क्या हो रहा है, हमारे ट्रैकिया डिवाइड कर जाती है, क्या करती है ट्रैकिया। यहाँ पे आप देखिए ग्लॉटिस आता है, ग्लॉटिस मैंने बताया था ढक्कन होता है। जब मैं लंग्स आपको वो respiratory सॉरी डाइजेस्टिव सिस्टम बताई तो मैंने बताया था कि फेरिंग्स दो पार्ट में, एक फेरिंग्स के एक साइड मतलब वो आगे जाता है तो उधर तो डाइजेस्ट ग्लॉटिस हो जाता है, इधर ग्लॉटिस में क्या लगा होता है ये जानते हैं, एक ढक्कन लगा होता है। क्यों लगा होता है? जैसे आप खाना खाते हैं तो इसमें ना घुस जाए सांस में। कभी आप देखते होंगे ना कि कभी फूड के कण आते हैं आपके फूड में, इस ग्लॉटिस में घुस जाते हैं तो आपको तेजी से खांसी आती है और वो बाहर निकल जाता है, उसके ऊपर एक जैसे होता है ना ढक्कन लगा हो, वो क्या करता है ग्लॉटिस जैसे निकला खाना बंद होता है। इसीलिए जब आप खाना खाते हो तो ये ग्लॉटिस क्या करता है, एपिग्लॉटिस क्या करता है, ग्लॉटिस के ऊपर उस कैप को लगा देता है, ठीक है, इसलिए कैप होती है। तो जानते हैं जब यहाँ ट्रैकिया जाते हैं, ये भी क्वेश्चन आया है, फिफ्थ थोरेसिस वर्टिब्रा। अब ये वर्टिब्रा जानते हैं, जब पढ़ाएंगे आप कंकाल वाला चैप्टर तब समझ में आएगा, लेकिन मैं बता रही हूँ ये क्वेश्चन है, रख लीजिए। फिफ्थ थोरेसिस वर्टिब्रा पे बट जाता है, ये आपका यहाँ पे बटा, देखिए आप फील भी कर सकते हैं, आगे फील नहीं होगा, मतलब ये ट्रैकिया फील होगा। फिर आगे जाता है, ये दो पार्ट में विभाजित होता है, एक राइट साइड एक left side, sorry left side, ठीक है। तो मैं वो चीज़ें बता रही हूँ आपको फिगर के थ्रू। देखिए ये हमारा ग्लॉटिस है, ठीक, ग्लॉटिस, फिर ये आगे फूला जाता है, लैरिंग्स हो गया, ये लैरिंग्स है, ठीक है, larynx sound box, sound box, sound box किससे बना होता है, कार्टिलेजिनस, ठीक। अब आते हैं हमारा ट्रैकिया पे। ट्रैकिया, इस पे सी शेप के छल्ले लगे होते हैं, इसमें कौन सा शेप, सी शेप, ठीक है। उसके बाद ये क्या करता है, फिफ्थ, मैंने क्या बताया कि आगे फाइव फिफ्थ थोरेसिस वर्टिब्रा पे क्या करता है, बट जाता है दो पार्ट में। किस पे पूछा जाता है, किस लेवल पे, फिफ्थ थोरेसिस वर्टिब्रा। यहाँ से डिवाइड हुआ, इस साइड एक और दूसरे साइड एक, ठीक, डिवाइड हो गया आपका लग ऐसे, क्लियर।
आपका लंग देखिए ऐसे डिवाइड हो रहा है, इधर साइड भी डिवाइड हो रहा है, ठीक है। उसके बाद जानते हैं ये राइट, ये चीज हो गई, ये लैरिंग्स हो गया, ये ग्लॉटिस हो गया, ग्लॉटिस, और इसी के ऊपर जो ढक्कन लगा होता है, इससे फ्लैप लाइक ढक्कन, ये क्या होता है, इपीग्लॉटिस होता है। ये क्या करता है, खाना आता है, मतलब खाना आप लोग खाते हो उस समय ये बंद होता है, इपीग्लॉटिस, ओके, ये होता है, ठीक है। मैंने कहा ये राइट साइड में बढ़ जाता और लेफ्ट साइड में, ठीक है, इस साइड में ये राइट साइड है। जानते हैं जब हमारे सामने जो हमारा उल्टा होता है वो राइट होता है, जैसे हमारा जो लेफ्ट साइड है ये आपके सामने राइट होगा। ऐसे उसका भी क्वेश्चन तो हम लोग करते हैं, क्या कहते हैं, रजनी का सेम ऐसे इसमें भी है, और ये लेफ्ट है, हमारा राइट आपकी कॉपी का लेफ्ट होगा और लेफ्ट राइट होगा, ठीक है। थोड़ा सा कन्फ्यूजन मुझे पहले होता था तो शायद मैं उसी लेवल से आपको भी समझ गई। देखिए तो जो ये प्राइमरी ब्रोंकियाई, ये आगे ये जो राइट साइड में डिवाइड हुआ ये इसको बोल देंगे प्राइमरी ब्रोंकियाई, और ये लेफ्ट का भी प्राइमरी ब्रोंकियाई, ये भी प्राइमरी ब्रोंकाई, ठीक है, दोनों प्राइमरी ब्रोंकाई। देखिए अब जो ये होता है राइट साइड सेकंड, फिर ये डिवाइड होंगे सेकेंडरी ब्रोंकियाई, फिर टर्सरी ब्रोंकियाई, ठीक, आगे डिवाइड होंगे secondary bronchi and tertiary bronchi. अब ये आगे ये सेकेंडरी, इसमें भी ऐसे सेकेंडरी, ओके, फिर सेकेंडरी, सेकेंडरी ब्रोंकियाई एंड टर्सरी, जाओ, ठीक है। उसके बाद देखिए अब एक चीज़ और, एक चीज़ जो एग्जाम में पूछा जाता है कि आपके लंग्स में कितने फिशर होते हैं, कितने पार्ट में जो है, देखिए इसमें जानते हैं, देखिए तीन लोब होंगे, देखिए एक ऐसे डिवाइड होगा, एक दो तीन, थ्री लोब है ना, तो इसमें लिखिए थ्री लोब है, थ्री लोब है, ठीक है। और जानते हैं जो आपका ये है ये टू लोब है, टू लोब है, ठीक है, ये थ्री लोब में डिवाइड है, ये टू लोब में डिवाइड है, ओके। क्यों, देखिए अब ये क्वेश्चन और पूछता है, थ्री लोब में डिवाइड करने के लिए इसे दो फिशर होंगे ना, कितने फिशर हैं इसमें, टू फिशर, और इधर एक फिशर। अब आपके मैं हार्ट का पोजीशन इस लंग्स में कहाँ होता है मैं ये बताने वाली हूँ, ठीक है। और एक चीज़ और कि आप हार्ट का दो पार्ट में प्लूर, पैराइटल प्लूरा और विसरल प्लूरा, दो पार्ट में डिवाइड है। ये देखिए आप मतलब लेयर कह सकते हो, कवरिंग कर सकते हो, दो कवरिंग है, देखिए एक बाहर का ये, ये।
ये है इसका डिवाइड, ठीक है, ओके। तो ये किसमें दो पार्ट में डिवाइड है, ओके। तो क्या है ये, पहला बाहर का पैराइटल प्लूरा, ये parietal pleura, parietal pleura, pleura, और जो इन अंदर का होता है उसको बोलते हैं विसरल प्लूरा, विसरल। अब ये देखिए इसका हिंदी भी मीनिंग वही होगा, इंग्लिश भी मीनिंग वही होगा, बस हमारा जो टर्म्स है मैं हिंदी ही बोल रही हूँ तो दिक्कत तो नहीं होना चाहिए, और मैं जो हिंदी इंग्लिश टर्म है उसको मैं हिंदी में बता रही हूँ तो आप उस समय उसको कॉपी में लिख सकते हो, ऐसे हम लोग करते थे, ठीक है। तो देखिए ये हो विसरल प्लूरा, ठीक है, ये विसरल दो पार्ट में आता है। पुश, अब आपको एग्जाम में क्वेश्चन दे देगा कि प्लूरल स्पेस कहा आता है, तो प्लूरल लंग से रिलेटेड होता है, किससे रिलेटेड होता है, लंग से, और इसके बीच में जो स्पेस है इसी को बोलते हैं प्लूरल। टर्म पूछता है ऐसे प्लूरल स्पेस, हिंदी में भी लिख देगा तो आप नहीं जानोगे, तो हिंदी इंग्लिश से यहाँ इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। हाँ टर्म इसके थोड़ा टफ है, एग्री करते हैं इस बात से। प्लूरल स्पेस, अब जो मैं जो टर्म बोल रही हूँ उसको हिंदी में बोलना चाहिए मुझे, वो तो मैं हिंदी में ही बोल रही हूँ, ठीक है, तो इसलिए दिक्कत नहीं होना चाहिए, और बायो इंग्लिश में ही ज़्यादा समझ में आता है, ठीक। देखिए अब ये चीज़ें दोनों हो गया। अब मैंने बताया कि आपके लेफ्ट साइड में आपका हार्ट रहता है, आपने सुना होगा, देखिए जानते हैं कैसे, ये देखिए आपके लंग्स में कैसे लगा हुआ है, इरेज करते हैं थोड़ा सा मुझे, ये ऐसे कार्डिक नॉच होता है, कार्डिक मतलब हार्ट से, अब कार्डिक वर्ड ही हार्ट से रिलेटेड है, ये कार्डिक नॉच होता है मतलब गड्ढा टाइप का होता है, और उसी में आपका heart right side left side में लटका हुआ होता है, इसलिए लोग कहते हैं हार्ट लेफ्ट साइड में होता है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आपका हार्ट ऐसे रहेगा, हार्ट कैसा होता है, बंद मुट्ठी के समान, ओके। तो इस नॉच को क्या कहते हैं, कार्डिक नॉच। मैंने हार्ट का स्ट्रक्चर इसमें डाल दिया, ठीक है, cardiac notch, cardiac heart, heart से लिया ही गया है, ठीक है, ऐसे रख लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से क्लियर हुआ, ठीक है। अब ये चीज़ें जो मैं बोल रही हूँ उसको लिख लेते हैं, फिर समझ में आ जाएगा। तो देखिए अब हार्ट, ये हमारा ग्लॉटिस होता है यहाँ पे, अब देखिए कैसे हो रहा है, यहाँ से आता है हवा, यहाँ से आता है, फिर हाँ ये टर्सरी और जानते हैं, फिर टर्सरी ब्रोंचिया में भी बढ़ जाते हैं। मैंने बताया प्राइमरी ब्रोंकियाई, सेकेंडरी ब्रोंकियाई, ये सेकेंडरी ब्रोंकियाई, ये सेकेंडरी ब्रोंकियाई हो गया, ये इरेज हो गया, ठीक है, इसके लिए सेकेंडरी ब्रोंकियाई, फिर ये टर आगे ये और डिवाइड होता है, ठीक, ये भी आगे और डिवाइड होता है टर्सरी ब्रोंकियाई, ठीक है। ये सेकेंडरी ब्रोंकियाई राइट साइड का, ये लेफ्ट राइट और ये लेफ्ट, लेफ्ट प्राइमरी, ऐसे लेफ्ट सेकेंडरी, लेफ्ट टर्सरी, ठीक है, और ये टर्सरी ब्रोंकियाई, ठीक है, और इसी में ऐसे डिवाइड होता है और इस तरह से इसका क्या बता रही थी, दूसरी जगह पहुंच गए, चलिए ठीक है, इस तरह से इसका अरेंजमेंट होता है, ठीक है। हाँ, मैं ये चीज़ एक बार फिर से क्लियर कर दूँ, देखिए यहाँ से आता है ऑक्सीजन, देखिए क्या होता है, और यहाँ पे आपके एल्वियोलाई लगे होते हैं, तो मैंने बनाया ही नहीं, एल्वियोलाई लगे होते हैं, ऐसे बहुत सारे एल्वियोलर डक्ट होते हैं और एल्वियोलाई लगे होते हैं, इसमें भी ऐसे एल्वियोलर डक्ट होते हैं और एल्वियोलाई लगे होते हैं ऐसे ऐसे। और जानते हैं क्या होता है, देखिए इसमें आपके ब्लड में किस कलर से बनाऊँ जो, देखिए मैं ग्रीन लेती हूँ, इसमें ऑक्सीजन भरा हुआ है, ऑक्सीजन आता है यहाँ से और आके यहाँ पे भर जाता है। और देखिए आपका हार्ट कहाँ है, ये है, सेम इसमें भी ऑक्सीजन भरा होता है। अब भाई ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, अब ऐसे ही, और ये नीचे डायाफ्राम लगा होता है, नीचे क्या लगा होता है, डायाफ्राम, ठीक। यहाँ से ऑक्सीजन भरा होता है और जैसे ही आपका यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हायर कॉन्सेंट्रेशन से ऑक्सीजन जाता है और सी ओ टू जो निकलता है यहाँ से भरा होता है, फिर यहाँ से बाहर निकल जाता है, ये प्रोसेस होता है, ठीक है। तो ये इसके स्ट्रक्चर के बारे में हुआ आपके लंग्स का, ये लंग्स का स्ट्रक्चर था। अगर प्लूरा का नाम आता है तो प्लूरा आपके लंग्स के लिए यूज होता है, ठीक है। तो एक चीज क्वेश्चन जो एग्जाम में आया है वो क्वेश्चन लिख लीजिए, ट्रैकिया वाला, ट्रैकिया, ट्रैकिया डिवाइड किस लेवल पे, trachea divide at the level of fifth thoracic vertebra. आपके कितने वर्टिब्रे हैं, divide at the level of किस, मतलब पूछ रहा है कि आपका ट्रैकिया दो पार्ट में किस लेवल पे डिवाइड है, ये क्वेश्चन आता है। तो ठीक है, at the level of, of fifth thoracic vertebra, ठीक है, वर्टिब्रा, ओके, पांचवे उस पर होता है, ठीक है। तो ये हो गया इसके बारे में। और ये फिगर में लिखना लिखा दिया तो सब तो इतना लिखाने की जरूरत नहीं है, ये लिखा ही दिया मैंने कि आपके राइट साइड में कार्डिक, लेफ्ट साइड में कार्डिक नॉच होता है जिसमें हार्ट ऐसे लगा हुआ होता है, हार्ट लटका हुआ होता है। आपका प्राइमरी ब्रोंकाई दो पार्ट में तो इसमें, इसमें ऑक्सीजन भरा होता है। तो ये चीज़ें मैं बोल के बता दे रही हूँ, दो बार अगर आप देख लेंगे, एक दो बार, मतलब यही इतना रिपीट करके सिर्फ इतना, तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब हम आगे पहुँचते हैं, अब नीचे हम लोग पहुँचते हैं कि एक जो इसके जो अभी मैंने फिगर बनाया ये वाला, इसको भी एक फिगर से ही क्लियर कर देंगे क्योंकि लिखना नहीं चाह रहा है, ठीक है, लिखने की जरूरत नहीं है, फिगर से ही ज़्यादा समझ में आ जाएगा, ओके। चलिए मैं इसमें फिर से वही ट्रैकिया से कैसे ब्रोंकिया आगे जा रहा है ये पूरा स्ट्रक्चर बना दे रही हूँ, ठीक है। देखिए आपका ट्रैकिया से स्टार्ट हुआ था लैरिंग्स, देखिए यहाँ पे ब्रांच में बना रही हूँ, सिर्फ ब्रांच का स्ट्रक्चर, सारा स्ट्रक्चर से ही बनाते पढ़ाते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे आगे गया, ये क्या मैंने बताया था, कार्टिलेजियस छल्ला सी शेप में लगा था ना ट्रैकिया पे, पूरा नहीं लगा होता सी शेप में, पूरा नहीं कि पूरा आगे से पीछे हो, सिर्फ आगे, ठीक, सी शेप में इनकम्प्लीट होता है, ठीक है, कार्टिलेज रिंग होता है, ये भी कार्टिलेज, मैंने बोन और कार्टिलेज पढ़ाया था, वहाँ पे जाके देखिए। फिर ये आगे ऐसे क्या किसमें टूटा, फिर थोरेसिस, अ, पे ब्रोंकिया में टूटा, ठीक, ये प्राइमरी ब्रोंकिया है, मैं एक साइड का लेके बना रही हूँ, ठीक है, दोनों साइड होता है ना ये सब चीज़ें, मैं एक साइड का ले रही हूँ। फिर आगे ये फिर आगे टूटा, ये सेकेंडरी ब्रोंकियाई, ठीक, सेकेंडरी ब्रोंकिया, फिर आगे टूटा। अभी देखो सी का छल्ला, ये भी क्वेश्चन आता है, छल्ला कहाँ तक लगा होता है, ठीक है, आगे ये टर्सरी ब्रोंकियाई, टर्सरी ब्रोंकियाई, ठीक, टर्सरी ब्रोंकियाई तक टूटता है, ठीक है। फिर ब्रोंक्यूल्स में आता है, इनिशियल ब्रोंक्यूल्स, फिर ये आगे टूटता है ब्रोंक्यूल्स में, ये ऐसे बनाते चलिएगा, ठीक है। इनिशियल मतलब ब्रोंक्यूल्स में, डायरेक्ट ब्रोंकियल लिखिए, इनिशियल ज़्यादा हो जाएगा आप लोग के लिए। ब्रोंकियल्स में मैंने बताया था ब्रोंक्यूल्स में टूटता है, मतलब, और आपके अब एल्वियोलाई में टूटेगा, ठीक है, ब्रोंक्यूल्स में टूटेगा, ब्रोंक्यूल्स, ओके। उसके बाद आपके एल्वियोलर डक्ट, फिर एल्वियोलाई, फिर यहाँ से आगे एल्वियोलर डक्ट, सपोज मैं अलग कलर से करती हूँ, एल्वियोलर डक्ट एंड एल्वियोलाई, ऐसे ढेर सारे होते हैं, ठीक है। Alveolar duct, alveolar duct, duct and alveoli, ठीक, एल्वियोलर डक्ट और एल्वियोलाई में आगे टूटता जाता है, ठीक है, ओके। तो ये जानते हैं एल्वियोलर का एक क्वेश्चन आता है, ये भी लिख लीजिए। पूछता है स्ट्रक्चर और फंक्शनल यूनिट ऑफ लंग क्या हो, अगर ये क्वेश्चन आता है तो क्या होगा, मतलब लंग की यूनिट क्या भाई, एल्वियोलाई, उसी में तो ऑक्सीजन भरे होते हैं, उसी में तो सी ओ टू भर के बाहर निकलते हैं, तो यही तो होगा स्ट्रक्चरल यूनिट ऑफ लंग। क्या बोलेंगे, यही डायरेक्ट बोलो या पूरा लिख लो, संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई ऑफ लंग हिंदी के लिए, चलो हिंदी में लिख देते हैं। लंग की यानी आ, लंग को क्या बोलते हैं, फेफड़ा, हाँ फेफड़े की, की संरचनात्मक, संरचनात्मक संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई क्या होती है? एल्वियोलाई होती है ना, एल्वियोलाई एल्वियोलाई होती है। क्या होती है? एल्वियोलाई होती है। क्लियर? ये होती है। कितने एल्वियोलाई पाए जाते हैं? एक में, मतलब मैंने तीन सौ मिलियन। सोचिए उस समय ऑक्सीजन, आपके ऑक्सीजन सी ओ टू का एक्सचेंज उसी से होता है, ठीक है, थ्री हंड्रेड मिलियन। ओके, और ये जो, जो इतना जानते हैं मेन ये एक्सचेंज जोन है, यहीं पे तो एक्सचेंज हो रहा है, सिर्फ इतना जो एल्वियोलाई, यही तो एक्सचेंज, एक्सचेंज मतलब तुम लोग दो लो दो, मतलब सी ओ टू लेता देता है, सॉरी ऑक्सीजन लेता देता है, तो उसी फिर एक्सचेंज जोन कौन सा है? ये है सी ओ टू लेना देना एक्सचेंज। ये तो क्या कहेंगे एक्सचेंज जोन आपका सिर्फ एल्वियोलाई में होता है ना, एक्सचेंज सी एच जी ई, हाँ एक्सचेंज जोन। और यहाँ पे क्या होता है, कंडक्ट हो रहा है, मतलब माध्यम जा रहा है, सिर्फ कंडक्टिंग जोन है, मतलब ऐसे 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 ऐसे, ऐसे जा रहा है। यहाँ पे पूरा कर लो, नॉस्ट्रिल से, नो से नॉस्ट्रिल इंटरनल लेयर, यहाँ से पूरा कर लो, नोज था, नोज फिर नॉस्ट्रिल मतलब चैम्बर, नॉस्ट्रिल चैम्बर, चैम्बर फिर लैरिंग्स, फेरिंग्स, फेरिंग्स, फेरिंग्स फिर लैरिंग्स, फिर ये आ गया ग्लॉटिस, ये पूरा कर लिया यहाँ पे, ठीक है। और एक चीज उसके बाद इनकम, हाँ फिर उसके बाद क्या बता रहे थे कि यहाँ से होते यहाँ पहुँचता है और छल्ला यहाँ सब भी लगा होता है। ओके, तो क्या करता है, कैसे मीडियम में जाता है कि यहाँ से होते हुए यहाँ पहुँचता है, फिर यहाँ, तो ये सारी जो यहाँ तक है ये कंडक्टिंग जोन है, केवल माध्यम है, कंडक्ट कर रहा है, यहाँ से वहाँ तक कंडक्टिंग जोन है, कंडक्टिंग, कंडक्टिंग जोन, ठीक है, यहाँ तक पहुँचता है। ओके, और ट्रैकिया क्या होता है, ट्रैकियल ट्यूब होता है, मिड थोड़े कहाँ अरेंज होता है, हमारे मिड थोरेसिस कैविटी में, ठीक है, ट्रैकिया। और जाते हैं यहाँ तक आपके छल्ले होते हैं, कहाँ तक, आपके टर्सरी ब्रोंकिया तक, सी शेप कार्टिलेजिनस छल्ले, ठीक, कौन सा शेप, सी शेप इनकम्प्लीट, ठीक है, सी शेप में कार्टिलेजिनस छल्ले होते हैं, सी शेप में, शेप में इनकम्प्लीट मतलब पूरी नहीं, इनकम्प्लीट होता है ना, ऐसा नहीं कि पूरा गोल सा हो, इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस कार्टिलेजिनस रिंग होता है, ठीक है, इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग होता है। ओके, तो ये हो गया। और एक चीज़ और, आपका जो लंग्स होता है ना उसमें कोई मसल्स नहीं होता, ध्यान रखना, एक सनकन लंग होता है, विदाउट मसल्स लंग होता है, ठीक है। लंग कैसा होता है, लंग यहाँ पे लिख लीजिए, लिखने वाला टर्म कम लिखा रही हूँ, ठीक है, इसलिए लंग कैसा होता है स्टार करके लिख लीजिए, अलग पेज में लिख लीजिए। कैसा लंग होता है, पूछा जाता है कि लंग में मसल्स होते हैं, सनकन, सनकन का मतलब उफ, कैसा होता है, सनकन लंग होता है। लंग कैसा होता है, सनकन लंग, नो मसल्स, ठीक है। जब मसल्स नहीं होते हैं तो उस लंग्स को क्या बोलते हैं, सनकन लंग बोलते हैं, ठीक है। इसमें मसल्स नहीं होते हैं, क्लियर, तो ओके। और आपका लंग जो होता है किसमें पैक होता है, थोड़ी सी चैम्बर, जो आपका बीच का चैम्बर होता है उसमें देखिए पीछे से क्या होता है, देखिए नेक होता है, फिर आपका स्टर्नम होता है, आगे आगे ब्रेस्ट बोन मतलब स्टर्नम होता है, फिर वर्टिब्रल कार्टिलेज पीछे से और साइड से आपकी हड्डियाँ एक गुफा की तरह थोरेसिस कैविटी में, तो आपका lung protect by a thoracic cavity, जानते किससे प्रोटेक्ट होता है, नो मसल्स, लंग प्रोटेक्टेड मतलब कवर्ड लिख सकते हो, कवर्ड बाई, कवर्ड मतलब कवर होता है किससे, बाई थोरेसिस चैम्बर, ठीक है, थोरेसिस चैम्बर से कवर होता है। ओके, जानते हैं आपका जो आगे देखिए आपका नेक है, पीछे आपका देखिए वर्टिब्रल कॉलम, हाँ वेंट्रली, वेंट्रल मतलब पीछे, जानते हैं हमारा भी डॉर्सल वेंट्रल क्या, किसी चीज का कौन सा पार्ट डॉर्सल है कौन सा वेंट्रल, जानते हैं। जो आगे का हमारा पार्ट है वो वेंट्रल है और जो हमारा पीछे का पार्ट है वो ब-, हमारा क्या है, डॉर्सल है, ठीक है। तो वेंट्रल मतलब स्टर्नम, ब्रेस्ट बोन, आपका जो ब्रेस्ट बोन है वो स्टर्नम। तो जानते हैं आगे से किससे कवर होता है, देखिए आप खुद फील करके देखिए तभी समझ में आएगा, कुछ भी टफ नहीं है, ठीक है, केवल आपको टफ लगेगा टर्म्स, ठीक है। एंटीरियर मतलब आगे, यहाँ से ऊपर एंटीरियर में, ठीक है। एंटीरियर क्या है आपका नेक है, ठीक, नेक।
वेंट्रली मतलब सामने क्या है, देखो आप फील कर सकते हो कैसे आप दबा पा रहे हो अपने लंग्स को, भाई विदाउट मसल्स है तो, तो दब जाएगा, उसको प्रोटेक्ट केज बना ना, ये थोरेसिक चैम्बर का केज, थोरेसिक चैम्बर जो एक केज बना रहा है, गुफा बना रहा है, उसमें लंग को प्रोटेक्ट कर रहा है, क्योंकि लंग पे भाई मसल्स नहीं, वो वो फूलता है ना, ऐसे ऐसे फूलता है, वो पंप करता है। कैसे आप उसमें गैस भरता है, जब आपके सारे ऑक्सीजन भर जाते हैं, मतलब आपके मतलब इन्वायरमेंट से ऑक्सीजन भर जाते हैं तो क्या करता है, फूलता है, तो सनकन है, विदाउट मसल्स है, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ चाहिए, तो ये थोड़े से चैम्बर होता है। मैंने बताया कि आगे से आपका क्या होगा, नेक होगा। चलिए अब वेंट्रल मतलब आप सामने से आप फील कर सकते हो कि बोन ही है ना, स्टर्नम है ना, ये sternum waist bone, breast bone को स्टर्नम वेंट्रल क्या है, ब्रेस्ट बोन, स्टर्नम, ब्रेस्ट बोन, ठीक है। और उसके बाद डॉर्सली मैं यही फिनिश करूंगी, इसके बाद डॉर्सली, फिर इसको कल क्लियर करूंगी। डॉर्सली क्या है आपका, डॉर्सली है वर्टिब्रल कॉलम। पीछे देखिए वर्टिब्रल, ये भी सोच लो आपके बोन उसको प्रोटेक्ट कर रहा है, पीछे क्या है, वर्टिब्रल कॉलम, वर्टिब्रल कॉलम। आप सोचिए नीचे क्या है, बगल में आपके हड्डियां टच कर सकते हैं, रिब्स आपके लेटरल में, लेटरल मतलब बगल, हिंदी लिख सकते हैं, मैं बोल रही हूँ, बगल में क्या है आपके vertebral, vertebral column, okay. Next आपका पोस्ट पीछे, जैसे आगे आपका नेक हुआ तो नीचे डायफ्राम, जब आप सांस लिए जानते हैं क्या डायाफ्राम स्पेस, डायाफ्राम तुरंत नीचे जाता है और स्पेस हो जाता है, और स्पेस हो जाता है, खींचा मैंने ऑक्सीजन फुल हो गया, तो क्या करा डायाफ्राम नीचे से पोस्टरली अपने लैंग्वेज में लोग नीचे से जो भी समझ पाओ जिस वे में क्या हो गया डायाफ्राम, क्या है डायाफ्राम, ठीक है। तो इस तरह से एक केज बन जाता है और इस तरह से मतलब क्या होता है प्रोटेक्ट होता है हमारा, ठीक है। और मैं इसके आगे कल पढ़ाऊंगी, आज का क्लास मैं यहीं फिनिश करती हूँ। थैंक यू। और इसके पहले पीछे का वीडियो देखिएगा, और वैसे आज का टफ नहीं है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कंसेप्चुअल वीडियो है, आप ज़रूर देखिएगा इसको, ठीक है। Thank you so much.